यूपी में रैलियों का दौर जारी है और ऐसे में बीजेपी का प्रचार करने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह लखनऊ पहुंचे थे। अमित शाह की इस रैली से निषाद समाज को काफी उम्मीदें थी, लेकिन उन्होंने निषाद समाज को नाराज कर दिया, जिसके चलते Nishad Party प्रमुख Sanjay Nishad ने सीएम योगी को पत्र लिखकर अपनी नाराजगी भी जताई थी। और अब सुबह सपा प्रमुख ने निषादों की बीजेपी से नाराजगी का फायदा उठाने की कोशिश की है। तो आखिर कैसे, देखिए रिपोर्ट। निषाद बीजेपी से आरक्षण की मांग कर रहे हैं और उन्हें उम्मीद थी कि लखनऊ में हुए कार्यक्रम में अमित शाह आरक्षण का मुद्दा उठाएंगे, लेकिन उन्होंने इस मुद्दे का नाम तक अपनी जुबान से नहीं लिया, जिसके बाद निषाद समाज के अंदर बीजेपी से नाराजगी बढ़ गई है और अब सपा इसका फायदा उठाने की जुगत में लगी हुई है। इसीलिए आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सपा अध्यक्ष ने निषादों को साधने की कोशिश की। उन्होंने कहा, निषाद समाज के साथ धोखा हुआ है। भाजपा के पूर्व सहयोगी और अब Samajwadi Party के खेमे में जा चुके Om Prakash Rajbhar ने भी यही कोशिश की है। दरअसल आरक्षण के मुद्दे को लेकर Nishad Party के अध्यक्ष Sanjay Nishad ने सत्ताधारी भाजपा को अल्टीमेटम दिया है। Sanjay Nishad ने भाजपा से इसका हल चुनाव से पहले निकालने को कहा है। वहीं Sanjay Nishad की नाराजगी देख भाजपा के पूर्व सहयोगी और अब Samajwadi Party के खेमे में जा चुके Om Prakash Rajbhar ने Nishad Party अध्यक्ष को सपा के साथ हाथ मिलाने का न्योता दिया है। Om Prakash Rajbhar ने Sanjay Nishad को लेकर कहा, मैंने Sanjay Nishad से पहले ही कहा था, भाजपा ने मुझे भी धोखा दिया था। Sanjay Nishad ने खुद देख लिया है, आरक्षण के ऐलान के नाम पर जो वादा भाजपा ने किया वो पूरा नहीं किया है। हम उनसे कहते हैं कि वे आएं और हम सब मिलकर भाजपा के खिलाफ लड़ें और उनको हराएं। आज भाजपा से सारा वर्ग नाराज है, बेरोजगारी को लेकर युवा वर्ग नाराज है, जीएसटी से व्यापारी वर्ग नाराज है, खाद नहीं मिलने से किसान नाराज है। भाजपा ने Sanjay Nishad के साथ वादा किया था कि आरक्षण की घोषणा करेंगे, लेकिन आरक्षण पर बोले नहीं। इससे पूरे प्रदेश का निषाद समाज नाराज है और भाजपा को हराने के लिए निषाद समाज Samajwadi Party को वोट करने जा रहा है। बता दें कि राजभर इससे पहले भी Nishad Party की तरफ हाथ बढ़ा चुके हैं और एक बार फिर उन्होंने कोशिश की है। दरअसल राजभर खुद आरक्षण के मुद्दे पर बीजेपी से अलग हुए थे, तो अब राजभर ने तो अपना दाव चल दिया है। अब देखना होगा कि निषाद उनके ऑफर को कबूल करते हैं या उससे पहले बीजेपी निषादों की नाराजगी दूर कर देती है। db live ki report.